कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
Being used to fund activities in other regions. The rise of cryptocurrency and cyber threats are posing new challenges.
जय हिंद दोस्तों, आज के दिन हम बात करने वाले हैं जो इंडिया की तरफ से Narendra Modi जी ने अगेन एक बार तीन फरवरी के दिन Cryptocurrency के लिए एक बयान दिया है। Cryptocurrency के बारे में जब हम सुनते हैं तो एक बात याद आती है कि बिटकॉइन, Cryptocurrency के अंदर सबसे बड़ी जो Cryptocurrency है वो है बिटकॉइन, और सबसे ट्रस्टेड और डिसेंट्रलाइज कोई Cryptocurrency है तो वो है बिटकॉइन। बिटकॉइन सबसे ज़्यादा हिस्ट्री दिखाया क्योंकि सबसे पहला Cryptocurrency कोई बना था 2008 के अंदर बना था, वो था बिटकॉइन। तब से आज तक हम देखेंगे तो बिटकॉइन के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं आया है और हर बार देखेंगे तो बिटकॉइन का डिमांड बढ़ता चला है। बिटकॉइन के यूज केसेस के बारे में बात करेंगे तो कंपेयर टू 2008 2009 के बाद अभी आप देखेंगे तो बिटकॉइन कहाँ तक पहुँचा, एक डिजिटल गोल्ड की तरह हो चुका है। उन टाइम के अंदर बिटकॉइन उतना ज़्यादा मायने नहीं रहता था। आज की तारीख में देखें पेमेंट सिस्टम के अंदर, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट के सिस्टम के अंदर, उसी के साथ साथ लोग एक एसेट की तरह अपने पास रखते हैं। क्योंकि आप खुद सोचिएगा, अगर आप बैंक में पैसा रखते हैं और बिटकॉइन में पैसा रखते हैं, दोनों में फ़र्क क्या है? बैंक के अंदर पैसा रखेंगे तो वो सेंट्रलाइज हुआ और उसके ऊपर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है क्योंकि वो बैंक है, कुछ भी हो सकता है। बट अगर हमारे वॉलेट के अंदर आपके पास बिटकॉइन है तो पूरा वो आपका ही है, आप चाहे तो उसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, आप जब चाहे तब उसे निकाल सकते हैं, जब चाहे तब उसे एक्सेस कर सकते हैं और वहाँ पे आपको कोई नहीं रोक सकता है क्योंकि आपको वहाँ पे मिलती है एक प्राइवेट कीज और उसके अंदर ब्लॉकचेन के अंदर रहता है बिटकॉइन और वो आपके हाथ में है। तो इतना फ़र्क है, इसलिए मैक्सिमम इसका डिमांड बढ़ता चला जा रहा है। और साथ ही साथ इसकी एक और ख़ास बात है, लिमिटेड सप्लाई। बिटकॉइन की जो सप्लाई है 21 मिलियन सप्लाई है। अब यहाँ पे हम जो मोदी जी के बारे में बात कर रहे हैं, इतना तो समझ गए कि Crypto के अंदर अभी तक हम देखेंगे हिस्ट्री और अभी तक देखेंगे तो बिटकॉइन सबसे ज़्यादा ट्रस्टेड रहा है और इतना मतलब हमें फ्रीडम बना देता है, डर नहीं रहता है। अगर हमारे पास बिटकॉइन रहता है कहीं ब्लॉकचेन के ऊपर हमारे पास कीज रहता है तो डर नहीं रहेगा कि हमारा पैसा यहाँ पे सेफ है। हाँ, वो थोड़ा वोलेटाइल है, ऊपर नीचे होता है, कुछ न्यूज़ बेस के ऊपर चलता है, वो बात अलग है। बट अगर आपके पास एक बिटकॉइन है तो वो एक ही रहने वाला है, ना उसको कुछ होने वाला है। अब यहाँ पे बयान देख लेते हैं, एक बार आप इसे सुनिएगा।
Friends, in recent times, the nature and scope of crime have seen radical change.
Criminals have wide networks across various countries and regions. They use the latest technology for both funding and operations. Economic cri- crimes in our region are being used to fund activities in other regions. The rise of cryptocurrency and cyber threats are posing new challenges. 21st century challenges cannot be fought with a 20th century approach. There is a need to rethink, reimagine, and reform.
दोस्तों तो यहाँ पर आपने बयान देख लिया, Narendra Modi ji ने ये कहा कि ये जो Crypto करेंसी है इसका यूज़ केस गलत है। तो यहाँ पर हर बार हम इंडिया की तरफ देखें या तो कुछ ऐसी कंट्रियाँ है और कि हर बार हमारे सामने नेगेटिव बताती है, कभी भी उसने पॉजिटिव यूज़ केस के बारे में बात नहीं की है। क्योंकि मुझे ये भी लगता है कि इससे प्रॉब्लम तो होगा ही, क्योंकि ये डिसेंट्रलाइज है, कंट्रोल नहीं आएगा तो वो पॉजिटिव कैसे बोलेंगे, कंट्रोल तो आएगा नहीं। और अगर इसमें पॉजिटिव बोल दिया तो इसको बढ़ावा मिल सकता है और इसके सोल्यूशन भी आने चाहिए। ऐसा नहीं कि सोल्यूशन नहीं आने चाहिए, जो गलत यूज़ केस हो रहा है उसको रोकना चाहिए, बट इसके जो सही यूज़ केस है उसके बारे में भी तो बात करनी चाहिए कि डिजिटल एसेट है, लिमिटेड है, क्रॉस बॉर्डर के ऊपर पेमेंट करना है तो फटाक से हो रहा है। और मुझे कभी-कभी ये लगता है लॉजिकली कि अगर कोई इधर से उधर दूसरी कंट्री में ट्रांसफ़र कर रहा है तो वो उसकी मर्जी है। आज़ाद रहने चाहिए लोग, फ्रीडम रहने चाहिए, तभी तो आज़ादी वाला देश हम कहेंगे। वो तो बात अलग है, वो हम नहीं कर सकते हैं क्योंकि ये सभी चीज़ें गवर्नमेंट के हाथ में हैं। अब यहाँ पे यूज़ केस हर दिन बढ़ते जा रहे हैं, तो पॉजिटिव भी तो बोलना चाहिए। कोई भी फाइनेंशियल सिस्टम हो वहाँ पे नेगेटिव चीज़ें भी होती है, पॉजिटिव चीज़ें भी होती है। आप बैंक का ही एग्जांपल ले लो, बैंक के अंदर भी कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं तो वहाँ पे कुछ नेगेटिव चीज़ें भी है। स्टॉक मार्केट का एग्जांपल ले लो, वहाँ पर भी कुछ पॉजिटिव चीज़ें हैं, कुछ नेगेटिव है। एग्जाम्पल के तौर पे बताओ, क्या ऐसा कभी होता है आप मार्केट में, कोई भी मार्केट में जाओ, आपका प्रॉफिट ही हो, ऐसा कभी होता है? नहीं होता है ना, नुकसान भी होता है। तो हर एक चीज़ के अंदर दोस्तों ऐसा होता है, कहीं पॉजिटिव चीज़ें हैं तो उसके अंदर कुछ नेगेटिव है। दो बाजुएं रहती है सिक्के की, कैसे दो बाजुएं होती है, उसी तरीके से हर एक चीज़ के अंदर दो बाजुएं रहती है। मार्केट की बात कर दी कि वहाँ नुकसान भी हो सकता है, प्रॉफिट भी हो सकता है, तो उसी तरीके से कोई भी चीज़ लेते लेके आओ, उसमें पॉजिटिव भी चीज़ें होती है, नेगेटिव भी होती है। गोल्ड का एग्जाम्पल ले लो, आज की तारीख में गोल्ड का डिमांड बहुत है क्योंकि उसकी सप्लाई कम है, कुछ लिमिटेड है। और कल के दिन कहीं गोल्ड का ढेर सारा, मतलब ज़मीन से ढेर सारा गोल्ड निकलना स्टार्ट हो गया तो सिल्वर की तरह उसका प्राइस गिर जाएगा। तो उसी तरीके से सभी चीज़ें पॉजिटिव एंड नेगेटिव होती है। तो ओनली नेगेटिव नहीं बताना चाहिए, क्योंकि Crypto करेंसी दूसरी कंट्री देखिए कितना अडॉप्ट हो रहा है। आप सोचेगा एल साल्वाडोर ने कंप्लीटली अडॉप्ट कर लिया, वो हम नहीं चाहते हैं कि हमें तो ओनली यहाँ पे ट्रेडिंग करने को मिले। उसके बाद अमेरिका की बात करेंगे, नेगेटिव बोलता बोलता उसकी बड़ी बड़ी कंपनियों ने ईटीएफ को अप्रूव करवा दिए। अब वो बिजनेस कर रहे, रेवेन्यू जनरेट करेंगे, वहाँ के लोग जॉब मिलेंगे, बहुत बड़ा हब बनेगा। तो ऐसा है। तो उम्मीद करता हूँ ये अपडेट आपको पसंद आया होगा। थोड़ा सा पॉजिटिव भी में भी होना चाहिए, बट हम यहाँ पे कुछ नहीं कर सकते हैं। आपको क्या लगता है कमेंट सेक्शन के अंदर मेरे को बिल्कुल बताना। और एक अपडेट था तो मेरे को आपको देना था, थोड़ा लेट हुआ है तो यहाँ पर मैं भी थोड़ा मैं इस वीडियो को कवर करना चाहता था, मैंने रखा था पेंडिंग में, तो आज के दिन बना ही दिया। अब लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब बिल्कुल कर देना।